आज डिस्कस करेंगे Explosive Welding के बारे में। Explosive welding कैसे होती है और उसके अंदर कौन-कौन से हम कंपोनेंट्स को यूज़ करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि Explosive welding इसका नाम क्यों रखा गया है, क्योंकि इसके लिए हमें एक्सप्लोजिव मटेरियल चाहिए होता है। तो एक्सप्लोजिव मटेरियल का हमें इसके अंदर यूज़ करते हैं welding के लिए। ये एक सॉलिड स्टेट welding होती है। Solid state welding. Solid state welding कौन सी होती है? जिसके अंदर हम दो मटेरियल को मेल्ट नहीं करते, उनको प्लास्टिक स्टेट तक गर्म करते हैं और आपस में वो एक बॉन्ड बना लेते हैं। तो ज़्यादा मेल्टिंग नहीं होती, सिर्फ उसको प्लास्टिक स्टेज तक उसकी ले जाया जाता है और दोनों के बीच में एक बॉन्ड क्रिएट हो जाता है। जैसे अपर सरफेस है और लोअर सरफेस है, इन दोनों के बीच में बॉन्ड क्रिएट होगा प्लास्टिक स्टेज के कारण, इतना नरम हो जाएँगे और आपस में ये इंटरमोलिक्यूलर फोर्स के थ्रू जुड़ जाएँगे, एटॉमिक इनके अंदर कॉन्टैक्ट हो जाएगा। तो सॉलिड स्टेट welding हम उसको बोलते हैं जिसमें प्लास्टिक स्टेज पे जाके हम उसको जोड़ सकें और ज़्यादा मेल्टिंग ना हो मेटल की। तो इसके अंदर कौन-कौन से पार्ट्स हैं, इन फिगर्स के थ्रू हम उसको समझेंगे। हमारे पास है base metal. Base metal means जिसके ऊपर हमें welding करनी है। इसको लगभग हम कोटिंग के लिए यूज़ करते हैं। मान लीजिए कोई ये कोरोजिव मटेरियल है, हम इसके ऊपर कोई कोटिंग करना चाहते हैं ताकि ये कोरोड ना हो, तो उसके लिए हम ज़्यादातर इसको यूज़ करते हैं। तो हमारे पास एक बेस प्लेट होती है, ये है हमारी जिस चीज़ की हमें कोटिंग करनी है, जो ये प्लेट है, इस प्लेट की हमें कोटिंग इसके ऊपर करनी है। हम इसको क्लैडिंग भी बोलते हैं, क्लैडिंग भी हम इसको बोल सकते हैं, या फिर जिस प्लेट की कोटिंग हमें इसके ऊपर करनी है हम इसको बोल सकते हैं। इस प्लेट के ऊपर यहाँ पे ये है एक्सप्लोजिव। इस welding को करने के लिए एक्सप्लोजिव मटेरियल की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, ताकि हम उसकी रिएक्शन को और उसकी जिस डायरेक्शन में वो होगी उसका हमें पूरा पता होना चाहिए। तो इसलिए एक्सप्लोजिव की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ से यहाँ तक ये है stand off distance. Stand off distance मतलब जो ये बेस मेटल है, ये इससे हम इस एक एंगल पे रखेंगे इसको, जो हमारी कोटिंग प्लेट है उसको एक एंगल पे रखेंगे, ताकि जब ये एक्सप्लोजिंग हो तो एकदम से एक जेट क्रिएट हो, प्लाज्मा जेट हम उसको बोलते हैं।
प्लाज्मा जेट क्या होता है? प्लाज्मा जेट होता है कि काफ़ी गर्म एयर या कोई गैस इसके बीच से फ्लो करे। तो एक्सप्लोजन यहाँ पे होगा, यहाँ पे हम एक्सप्लोजन स्टार्ट करेंगे। जब यहाँ पे एक्सप्लोजन स्टार्ट होगा तो क्या होगा? एक्सप्लोजन स्टार्ट होगा, ऊपर से फोर्स इसके ऊपर लगेगी, इस प्लेट के ऊपर, और वो एकदम से लगभग दस हज़ार से ऊपर ऊपर का प्रेशर क्रिएट होगा और यहाँ से एक प्लाज्मा निकलेगा, जो प्लाज्मा जेट है एयर का, पूरी कंप्रेस्ड एयर, हॉट एयर होगी। उसके कारण जो वेलोसिटी क्रिएट होगी इन दोनों के बीच में, जो एक्सप्लोजिव के कारण, इसके और इसके मटेरियल्स के बीच में एक बॉन्डिंग बन जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं हम इस फिगर के अंदर, यहाँ पे welding क्रिएट हो जाएगी, welding क्रिएट हो जाएगी। जैसे जैसे प्लाज्मा जेट आगे की तरफ बढ़ेगा ये welding क्रिएट होती रहेगी और यहाँ पे जो एक्सप्लोजन है वो नीचे की तरफ फोर्स लगाएगा और बाकी जो वेपर्स हैं वो ऊपर चले जाएंगे एक्सप्लोड होते ही, जो भी आप एक्सप्लोजिव यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे फोर्स के साथ वो उसको इतना तेज़ी से दबाएगा और यहाँ से इतना तेज़ी से एक प्लाज्मा जेट निकलेगा कि इन दोनों की जो मॉलिक्यूल्स की हाई वेलोसिटी इंट्रैक्शन होगी तो वो एक welding जॉइंट क्रिएट कर देगी दोनों के बीच में। तो इसलिए इसको सॉलिड स्टेट welding भी बोलते हैं, क्योंकि मेल्टिंग ज़्यादा नहीं होती, प्लास्टिक स्टेज पे जाके दोनों जुड़ जाते हैं। तो इसको बोलते हैं Explosive Welding. तो thank you video देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटेड वीडियोज़ के लिए आप मेरे चैनल लर्न एंड ग्रो पे मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.